हेलो दोस्तों, सेबी ने 22 मई 2024 को जो सिक्योरिटीज के पब्लिक इश्यूज होते हैं इनके एप्लीकेशन प्रोसेस से संबंधित प्रोविजन प्रेस्क्राइब किए गए थे। जो डेट सिक्योरिटी का एप्लीकेशन प्रोसेस होता है उसको इक्विटी शेयर और कन्वर्टेबल्स के पब्लिक इश्यू के साथ अलाइन करने के लिए 22 सितंबर को सेबी ने यह निर्णय लिया है, जो भी इंडिविजुअल investor जिनका एप्लीकेशन अमाउंट 5 लाख तक है और वो इंटरमीडिएरी के माध्यम से डेट सिक्योरिटी के पब्लिक इश्यू में आते हैं, उन्हें केवल UPI आईडी यूज करके अपने उस अमाउंट को ब्लॉक करने के लिए उन्हें केवल UPI का यूज करके फंड्स को ब्लॉक करना होगा और बिड कम एप्लीकेशन फॉर्म में उस बैंक अकाउंट को देना होगा जो कि आपका उस UPI आईडी से लिंक है और इसे इंटरमीडिएरी के पास जमा कर दिया जाएगा। इन इंटरमीडिएरीज में syndicate members, registered stock brokers, उस इश्यू का रजिस्ट्रार और ट्रांसफर एजेंट और डिपॉजिटरी पार्टिसिपेंट शामिल हैं। हालांकि इसके बावजूद जो इंडिविजुअल investor है उसके पास एस सी एस बीज और स्टॉक एक्सचेंज के प्लेटफॉर्म का यूज करने का ऑप्शन जारी रहेगा। ये नए रूल्स जो हैं उन पब्लिक इश्यू जो कि debt securities, non convertible redeemable preferential shares, municipal debt के securities and securitised debt instrument पर लागू होंगे, जो कि फर्स्ट नवंबर 2024 के बाद आएंगे। तो दोस्तों, ये जानकारी आपको कैसी लगी? ये सेबी के बारे में, उन डेट सिक्योरिटी के बारे में जानकारी थी। अगर आप JAIIB CAIIB promotion की तैयारी कर रहे हैं तो दोस्तों चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, क्योंकि इस चैनल के माध्यम से आपको जो भी हमारी लाइव क्लासेस हैं वो मिलती हैं, कैप्सूल वीडियोस मिलते हैं, रिवीजन मिलता है, मैराथन मिलती है। अगर आप इंटरैक्टिव कोर्स को ज्वाइन करना चाहते हैं जिसमें टीचर और स्टूडेंट का इंटरेक्शन भी होता है तो उनका लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया हुआ है। मोबाइल एप्लीकेशन को जरूर डाउनलोड कर लीजिएगा, क्योंकि उसी के माध्यम से आपको फ्री नोटिफिकेशन जो है आपको मिलते रहेंगे। और JAIIB CAIIB promotions के लेटेस्ट ऑफर्स के लिए आप नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जाकर अपना ऑफर्स अवेल कर सकते हैं। दोस्तों, इस जानकारी को और लोगों तक जरूर पहुंचाइएगा। वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। Thank you so much.